Hello everyone, आप देख रहे हैं चैनल Assault Defense देखे आज का update, result के उपर final update रहने वाला है अब ऐसी बात क्यों है, जैसा कि आप सब जानते होंगे आपने first semester के जो exam में, वो March में दिये थे उसी को लेकर काफी students के अभी भी doubt आया कि सर मैं ये बताइए, जो हमारा next semester है होगा है, या फेल है, या हमारे subject में ER आ गई, वो हमें अभी तक नहीं पता चला है, और हम अगले semester के exam देने जा रहे हैं, तो जैसा कि आपने बताया था कि दाई से तीन महीने में semester का result declare कर दे जाता है, पर अभी तक ऐसा क्यों नहीं हुआ, जबकि हमने exam March में देते, April, May, June, July, तीन सा साड़े तीन महीने हो रहा है, और अभी तक हमारे result का ना कोई अता है, ना कोई पता है, और जो हमारे result है, अब वो कब तक देखने को मिलेगा, वो हमें बस last बार confirm कर दिजे, और इसके बाद जो अगली वीडियो आए, सिधे ऐसी आनी चीए, कि first semester result declared, how to download, और ऐसी वीडियो आएगी, ये बात आपको ध्यान रखना है, आज आपको ये सारी चीज़े confirm की जाएगी, उसके साथ ही आपको बता जाएगा, जो आपको result आएगा first semester का, वो कौन सा पोर्टल होगा, और लिंक कौन सा होगा, और दिखने में कैसा होगा, और आपको कौन से डिटल्स चाहिए होगी, चलिए फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, उससे पहला अगर आपने अभी तक उसका result में आपको बताया था हूँ, March में confirm करते हैं, आपको ये तो पता, आपको ये नहीं बता कि second phase के assignment के exam दुबार लिये गए थे, वो April में लिये गए थे, तो ये मान के चलिए 15 से 20 दिन वो मालेजी है, फिर आपको ध्यान रखनी है, और सर आपने दो तीन हफते पहले एक और वीडियो बनाई थी, उसमें आपने बताया था कि सर, जो आपके result की expected date है, first semester की, वो second week of July तक होगी, तो आप देखे, दो week में तो 14 days ही होते हैं, और आप 10 July हो चुके है, क्या सर हमारा चार दिन में result declare कर दे जाएगा, देखे, ऐसा कुछ confirm नहीं कि आपका चार दिन में result declare होगा, अब आपको ये मान के चले हैं, साथ दिन मान लेजी, एक हफता, कि 11 आयक से 17 July के बीच में, आपका जो result है, वो declare कर दे जाएगा, और एक main बात और, सभी courses का नहीं होगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है, सबसे पहले जिसमें कम students हैंनी, honors वाले courses का होगा, या फिर एक कोई भी program courses का result declare कर दे जाएगा, ये confirm है कि 11 से 17 के बीच में आपका result declare कर दे जाएगा, उसके 4-5 दिन बाद आपके दूसरे course का result declare कर दे जाएगा, तो ये आपको चीत समझ में आगी, कि अब आपको बस इतना patience रखना है, 7 दिन और, इतने महिने रुके हैं, तो 7 दिन और रुक जाएगे, अब इस दिमार्क में से इस बात को निकाल दीजे, result को, अब जो आपके exam में उस पर focus कीजिए, अग इस टाइब का portal आएगा आपके सामने, dueresult.du.ac.in, ये due के official website है, इसके ओपर ही regular वाले students का भी और soul वाले students का भी एक साथ result निकलता है, यहाँ पर सबसे वहले University of Delhi लिखा होगा, result semester mode है आपका, और आपका semester examination यहाँ पर March लिखा होगा, March 2023, अब देखिए, यहाँ पर लिखा ह name, अब इसमें क्या है, कैसे करना है, वो जब भी आपका result declare होगा, सीधे वही वीडियो आपको मिलेगी, उसमें बताएंगे आपको how to download, कैसे download करना है, exam session कैसे करना है, role number तो आपको बताए, DOV और capture code डालके print scorecard कर देना है, एक बात ध्यान रखना है कि soul है, जो आपका result नही के tension नहीं लेनी है, कब आएगा, जब भी आएगा, हम आपको बता देंगे, अब आप एक हफते wait कर लेना है, और bell notification लो all पर कर देना है, जैसे result आए, तो सुबहल बहले आपके पास notification आए, चले फी वीडियो को ही खतम करते हैं